नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube चैनल kalamstudy में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं सामान्य विज्ञान का पार्ट सेवन। दोस्तों GENRAL SCIENCE से संबंधित हमने एक, एक हज़ार से भी अधिक क्वेश्चनों की सीरीज शुरू की थी, जिसमें हमने दोस्तों छः पार्ट कर लिए थे। यदि आपने पीछे के छः पार्ट नहीं देखे हैं तो उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहां पर जाकर आप हमारे पिछले छः पार्ट भी देख सकते हैं। तो सभी प्रश्न दोस्तों एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो यही प्रश्न इसमें शामिल किए गए हैं जो एग्जामों में बार बार पूछे जाते हैं। इसके अलावा दोस्तों मैं आपको एक बात और बता दूं कि यदि आपने किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, आप एसएससी की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप रेलवे की तैयारी कर रहे हो या किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, उसके लिए दोस्तों आपको सामान्य ज्ञान और सामान्य विज्ञान का नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। तो उसके लिए दोस्तों आपको मैं दो बुक बता रहा हूँ जो आपको ज़रूर खरीदनी चाहिए और वो आपको ज़रूर पढ़ लेनी चाहिए। किसी भी एग्जाम की तैयारी करने से पहले पढ़ लेनी चाहिए, जिससे आपका बेस बहुत ही मजबूत हो जाएगा। तो पहली बुक है दोस्तों वो देखनी है आपको कि लुसेंट का सामान्य विज्ञान का जो है बुक आती है लुसेंट पब्लिकेशन की, वो आपको बाजार से मिल जाए तो बाजार से आप खरीद सकते हैं, यदि आपके पास है तो कोई जरूरत नहीं है। इसके अलावा सामान्य विज्ञान की और सामान्य ज्ञान की दोनों की वस्तुनिष्ठ सामान्य ज्ञान के यानी ऑब्जेक्टिव टाइप के प्रश्न प्रश्न आते हैं, वो सभी आपको जरूर खरीदनी चाहिए। इन दोनों का पुस्तकों का लिंक दोस्तों आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो उस लिंक पर क्लिक करके आप घर बैठे ये पुस्तकें मंगवा सकते हैं या आप बाजार में जहाँ पर आपको उपलब्ध हो वहाँ से आप खरीद सकते हैं। तो हम वीडियो देखते हैं दोस्तों, शुरू करते हैं। तो वीडियो को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है पार्ट सेवन का जो पहला प्रश्न है दोस्तों वह है, उन देशों में जहाँ के लोग, लोगों का मुख्य खाद्यान्न पॉलिश किया हुआ चावल है, लोग पीड़ित होते हैं। किससे पीड़ित होते हैं? वह बेरी बेरी रोग से पीड़ित होते हैं। यानी वह देश जहाँ पर लोग चावल के पॉलिश किए हुए भोजन ग्रहण करते हैं या चावल ग्रहण करते हैं, उनको कौन सा रोग होता है? उनको बेरी बेरी रोग ही हो जाता है। अगला क्वेश्चन है, मांसपेशियों में निम्नलिखित में से किसके एकत्र होने से थकान हो जाती है? तो मांसपेशियों में दोस्तों लैक्टिक अम्ल है, तो लैक्टिक अम्ल के एकत्रित हो जाने से थकान महसूस होने लगती है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, प्रकाश वर्ष होता है, तो प्रकाश वर्ष क्या होता है? तो प्रकाश वर्ष दोस्तों एक वर्ष में प्रकाश द्वारा तय की जाने वाली दूरी होती है, वह प्रकाश वर्ष से कहलाती है। अगला क्वेश्चन है, समुद्र की गहराई नापने के लिए कौन सा उपकरण उपयोग में लिया जाता है? तो समुद्र की जो गहराई है उसको नापने के लिए तो कौन सा उपकरण यूज में लिया जाता है? तो उसके लिए दोस्तों फेदोमीटर यूज में लिया जाता है। तो इसका राइट आंसर हो गया फेदोमीटर। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है, कंप्यूटर की आईसी चिप्स किस पदार्थ की बनी होती है? तो कंप्यूटर में जो आईसी लगी होती है वह किस पदार्थ की बनी होती है दोस्तों? तो वह बनी होती है सिलिकॉन की। तो ये कंप्यूटर की आईसी बनी होती है किसकी? सिलिकॉन की। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वह काल्पनिक रेखा जो फोकस एवं पोल से गुजरते हुए गोलाकार दर्पण पर पड़ती है क्या कहलाती है? तो वह काल्पनिक रेखा जो फोकस और पोल से गुजरते हुए गोलाकार दर्पण पर पड़ती है वह कहलाती है, क्या कहलाती है? तो वह मुख्य अक्ष कहलाती है। तो इसका राइट आंसर हो गया मुख्य एक्स। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, अगर किसी वस्तु का फोकस अवतल दर्पण पर पड़ता है तो उसकी छाया कैसी बनेगी? यदि किसी वस्तु का फोकस अवतल दर्पण पर पड़ता है तो उसकी छाया दोस्तों अनंत बनेगी। दोस्तों यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो हमारे वीडियो को एक लाइक जरूर कर दें, जिससे हमारा मोटिवेशन बढ़ता है तो हम और अच्छे वीडियो आपके लिए लेकर आते हैं। यदि दोस्तों वीडियो पसंद आया तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर जरूर करें। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए लाल सब्सक्राइब के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो उसके पास जो बेल आइकन घंटे का सामना हुआ है उस घंटे के निशान को भी जरूर दबा दें, जिससे हमारे आगे आने वाले सभी वीडियो की सूचना तुरंत वीडियो डालते ही आपको मिल सके। अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला है दोस्तों, वह धातु जो अम्ल एवं क्षार के साथ क्रिया करके हाइड्रोजन निकल निकालती है तो वह कौन सी धातु होती है दोस्तों? तो वह धातु जो अम्ल एवं क्षार के साथ क्रिया करके हाइड्रोजन निकालती है तो वह होती है जिंक धातु होती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जिंक। नेक्स्ट है दोस्तों, जीव विज्ञान शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया? तो जीव विज्ञान शब्द का प्रयोग है वह दोस्तों सर्वप्रथम किसके द्वारा किया गया? तो लेमार्क और ट्रेवेरियनस द्वारा इस शब्द का प्रयोग किया गया। नेक्स्ट है, कार्य का मात्रक क्या है? तो कार्य का मात्रक है दोस्तों जूल। तो जूल कार्य का मात्रक है। दोस्तों वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक देखें तो नीचे कमेंट करके हमें बताएं कि हमारा वीडियो आपको कैसा लगा। नेक्स्ट है, प्रकाश वर्ष इकाई है, किसकी इकाई है? तो प्रकाश वर्ष दोस्तों दूरी की इकाई है। अगला है, एक ही प्रकार के परमाणुओं से मिलकर बना पदार्थ कहलाता है। तो एक ही प्रकार के जो परमाणु होते हैं उनसे मिलकर बना हुआ पदार्थ दोस्तों तत्व कहलाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तत्व। नेक्स्ट है, दो या दो से अधिक तत्वों के मात्रा के विचार से एक निश्चित अनुपात में संयोग करने से बना पदार्थ क्या कहलाता है? तो दो या दो से अधिक तत्वों के मात्रा के विचार से एक निश्चित अनुपात में संयोग करने से जो पदार्थ बनता है वह दोस्तों यौगिक कहलाता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो गया? यौगिक इसका राइट आंसर हो गया। अगला प्रश्न है, किसी ध्वनि स्रोत की आवृत्ति में होने वाला उतार चढ़ाव को क्या कहते हैं? तो किसी ध्वनि स्रोत की जो आवृत्ति में उतार चढ़ाव होता है उसे डॉपलर प्रभाव कहते हैं या डॉपलर प्रभाव कहते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों, कोई कण एक सेकंड में जितने कंपन करता है उस संख्या को क्या कहते हैं? तो कोई भी कण एक सेकंड में जितने कंपन करता है उस संख्या को दोस्तों उसकी आवृत्ति कहते हैं। तो उसकी आवृत्ति इसका राइट आंसर हो गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वायु में ध्वनि की चाल 332 मीटर प्रति सेकंड होती है। यदि दाब बढ़ाकर दोगुना कर दिया जाए तो ध्वनि की चाल क्या होगी? तो ध्वनि की चाल दोस्तों कितनी हो जाएगी? 332 मीटर प्रति सेकंड ध्वनि की चाल हो जाएगी। तो वायु में जो होती है उसका दाब बढ़ाकर दाब बढ़ाने पर वायु में ध्वनि की चाल में कोई परिवर्तन नहीं होता है, उतनी ही रहती है, तो वह 332 मीटर प्रति सेकंड ही रहेगी। इसकी जगह दोस्तों 100 मीटर प्रति सेकंड आ जाए तो इसका आंसर भी 100 मीटर प्रति सेकंड हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से समय का मात्रक नहीं है, तो कौन सा नहीं है? तो प्रकाश वर्ष है, यह समय का मात्रक नहीं है। नेक्स्ट है, पारसेक इकाई है, किसकी इकाई है? तो पारसेक दोस्तों दूरी की इकाई है, तो इसका राइट आंसर हो गया दूरी। नेक्स्ट है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन धातु होते हुए भी विद्युत का कुचालक है? तो कौन है दोस्तों? तो सीसा है, ये धातु होते हुए भी विद्युत का कुचालक है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से किस अधातु में धातुई चमक पाई जाती है? तो दोस्तों ग्रेफाइट और आयोडीन में धातुई चमकें पाई जाती हैं, दोनों अधातु होती हैं लेकिन इनमें धातुई चमकें पाई जाती हैं। नेक्स्ट है, एक गुब्बारे में हाइड्रोजन और ऑक्सीजन गैस के बराबर बराबर अणु है, यदि गुब्बारे में एक छेद कर दिया जाए तो क्या होगा? मतलब देखिए आप, ये एक गुब्बारा है, उसमें हाइड्रोजन और ऑक्सीजन दोनों बराबर मात्रा में भरे हुए हैं, बराबर मात्रा में अणु है। यदि गुब्बारे में एक छेद कर दिया जाए तो उसमें क्या हो जाएगा? तो उसमें दोस्तों हाइड्रोजन गैस है वो तेजी से बाहर निकलेगी। नेक्स्ट है, कपूर के छोटे छोटे टुकड़े जल की सतह पर नाचते हैं, क्यों दोस्तों? क्योंकि कपूर में पृष्ठ तनाव के कारण जो छोटे छोटे टुकड़े होते हैं वह जल की सतह पर नाचते हुए दिखाई देते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों, पानी का घनत्व अधिकतम होता है, तो पानी का घनत्व अधिकतम चार डिग्री सेल्सियस पर होता है। नेक्स्ट है, यदि दो उपग्रह एक ही वृत्ताकार कक्षा में चक्कर लगाते हैं तो उनके वेग कैसे होंगे? यदि दो उपग्रह दोस्तों एक ही वृत्ताकार कक्षा में चक्कर लगाते हैं तो उनके वेग हैं वह समान होंगे। नेक्स्ट देखते हैं, पृथ्वी की परिक्रमा कर रहे एक उपग्रह से एक पैकेट छोड़ दिया जाता है तो क्या होता है? तो पृथ्वी की जो परिक्रमा कर रहा उपग्रह है उसे एक पैकेट छोड़ने पर उपग्रह के साथ उसी चाल से पृथ्वी की परिक्रमा करेगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन एक यौगिक है? तो उसमें अमोनिया है, वह एक यौगिक है। अगला प्रश्न है, यंग प्रत्यास्थता गुणांक का एसआई मात्रक क्या है? तो यंग प्रत्यास्थता गुणांक का एसआई मात्रक है न्यूटन मीटर स्क्वायर, इसका एसआई मात्रक है। अगला प्रश्न तो देखते हैं, कैंडेला मात्रक है, तो कैंडेला दोस्तों किसका मात्रक है? तो ये ज्योति तीव्रता का मात्रक है कैंडेला। नेक्स्ट है दोस्तों, जल एक यौगिक है, क्यों? क्योंकि इसमें दोस्तों रासायनिक बंधों से जुड़े हुए दो भिन्न भिन्न तत्व पाए जाते हैं, इसलिए जल एक यौगिक है। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो एक बार फिर निवेदन कर रहा हूं कि वीडियो को एक लाइक और सभी दोस्तों के साथ व्हाट्सएप ग्रुपों में शेयर जरूर कर दें, जिससे सभी तक ये जानकारी पहुंच पाए, ये हमारा वीडियो पहुंच पाए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वह विज्ञान जिसका संबंध जीवधारियों के अध्ययन से होता है क्या कहलाती है? तो वह विज्ञान जिसका संबंध जीवधारियों के अध्ययन से होता है जीव विज्ञान कहलाती है। अगला प्रश्न देखते हैं, फाइकोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? तो फाइकोलॉजी में दोस्तों शैवाल का अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट है, जूल निम्नलिखित में से किसकी इकाई है? तो जूल है वह दोस्तों ऊर्जा की इकाई है, तो इसका राइट आंसर हो गया ऊर्जा। अगला प्रश्न देखते हैं, मात्रकों की अंतर्राष्ट्रीय पद्धति कब लागू की गई? तो मात्रकों की अंतर्राष्ट्रीय पद्धति दोस्तों उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में लागू की गई थी, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी। अगला प्रश्न देखते हैं, चमगादड़ अंधेरे में उड़ते हैं क्यों? कारण क्या है दोस्तों? तो चमगादड़ अंधेरे में उड़ते हैं, इसका कारण है कि चमगादड़ पराश्रव्य तरंगे उत्पन्न करते हैं, जिससे वह अंधेरे में भी उड़ सकते हैं, उनको देखने की जरूरत नहीं होती है। नेक्स्ट है दोस्तों, बर्फ में स्केटिंग करना प्रदर्शित करता है कि दाब बढ़ाने पर बर्फ का गलनांक बढ़ जाता है या घट जाता है? दोस्तों घट जाता है, यानी बर्फ में स्केटिंग करना यह प्रदर्शित करता है कि दाब बढ़ाने पर बर्फ का गलनांक है वह घट जाता है। नेक्स्ट है दोस्तों, स्टेनलेस स्टील एक मिश्र धातु है, जबकि वायु क्या है? तो वायु क्या है? वायु एक मिश्रण धातु है। नेक्स्ट है दोस्तों, पर्यावरण का अध्ययन जीव विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत किया जाता है? तो पर्यावरण का अध्ययन दोस्तों जीव विज्ञान की पारिस्थितिकी शाखा के अंतर्गत किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, फूलों के संवर्धन के विज्ञान को क्या कहते हैं? तो फूलों के संवर्धन के विज्ञान को फ्लोरिकल्चर कहते हैं। तो फ्लोरिकल्चर दोस्तों इसका राइट आंसर हो गया। अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन है, किसी असंतुलित बल द्वारा किसी पिंड में उत्पन्न त्वरण क्या कहलाता है? तो किसी असंतुलित बल द्वारा किसी पिंड में उत्पन्न त्वरण है वह बल के अनुक्रमानुपाती होता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन एक अस्थायी कण है? तो न्यूट्रॉन है वह दोस्तों एक अस्थायी कण है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा न्यूट्रॉन एक अस्थायी कण है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, परमाणु नाभिक के अवयव हैं, तो परमाणु नाभिक है उसके अवयव दोस्तों प्रोटॉन और न्यूट्रॉन है, ये परमाणु नाभिक के अवयव हैं। अगला प्रश्न है, सजावटी वृक्ष तथा झाड़ियों के संवर्धन से संबंधित अध्ययन कहलाता है। तो सजावटी वृक्ष तथा झाड़ियों के संवर्धन से संबंधित अध्ययन है यह दोस्तों आर्बोरिकल्चर कहलाता है, यानी आर्बोरिकल्चर इसका राइट आंसर हो गया। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निकट दृष्टि दोष से पीड़ित व्यक्ति के चश्मे में कौन सा लेंस प्रयोग किया जाता है? तो अवतल लेंस का प्रयोग किया जाता है। दोस्तों निकट दृष्टि दोष जिस व्यक्ति के होता है उसमें अवतल लेंस प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न है, इसका उल्टा है, दूरदृष्टि दोष से पीड़ित व्यक्ति के चश्मे में कौन सा लेंस प्रयोग किया जाता है? तो इसमें उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाएगा, तो उत्तल लेंस इसका राइट आंसर है हो गया। नेक्स्ट है दोस्तों, न्यूटन की गति के तीसरे नियम के अनुसार क्रिया तथा प्रतिक्रिया से संबंधित बल कैसा होना चाहिए? तो न्यूटन की गति के तीसरे नियम के अनुसार क्रिया तथा प्रतिक्रिया से संबंध बल हमेशा भिन्न भिन्न वस्तुओं पर ही लगे हुए होना चाहिए। नेक्स्ट है दोस्तों, प्रत्येक क्रिया के बराबर व विपरीत दिशा में एक प्रतिक्रिया होती है। तो ये क्या कहलाती है? तो प्रत्येक क्रिया के बराबर या विपरीत दिशा में एक प्रतिक्रिया होती है। यह दोस्तों न्यूटन की गति विषय का तीसरा नियम कहलाता है। तो इसका राइट आंसर होगा न्यूटन का तीसरा नियम। नेक्स्ट है दोस्तों, माइकोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? तो माइकोलॉजी में कवक का अध्ययन किया जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कवक। नेक्स्ट है, जल में तैरना न्यूटन की गति के किस नियम के कारण संभव है? तो जल में तैरना दोस्तों न्यूटन के तृतीय नियम के तीसरे नियम के कारण ही संभव है। नेक्स्ट है दोस्तों, कोई पिंड तब तक विरामावस्था में ही बना रहेगा जब तक उस पर कोई बाह्य बल कार्य नहीं करता है। यह कथन किसका है? तो यह कथन दोस्तों न्यूटन का है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, न्यूक्लियॉन नाम सामान्यतः किसके लिए है? तो न्यूक्लियॉन का नाम है दोस्तों वह सामान्यतः प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के लिए लिया जाता है। तो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन इसका राइट आंसर हो गया। दोस्तों हमारा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और सभी दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए लाल सब्सक्राइब के बटन को दबाकर kalamstudy को सब्सक्राइब जरूर करें।